ðंकी दे भारत्यथा पाटरि को एक मुसलिम महिजा द्वारा बोट देना उसके लिए जी का जंजाल बन गया है चुकि अब उसके पती ने उसे तीन तलाक की धंकी देते हुए घर से निकाल दिया है आपको बता जाएं कि पूरा मामला यूपी के बरेलिका है जहां पर एजाज नगर गोटिया की रहने वाली उजमा मेरा हक फान्डेशन के दरवार में मदद की गोहा लगाने पहुची है जगतपुर अलाके की रहने वाली उजमा ने अपने हक की लड़ाई के लिए आवाज बलंद की है और अब वहे अपनी इस लड़ाई को आगे तक लड़ने के लिए मन बना चुकी है क्योंकि उसका कसूर सिर्फ उतना है कि उसने विदान सवाचुनाम में भारती जन्टा पार्टी के प्रत्याशी को वोड़ दे दिया है इसी से गुस्चा है उसके पती ने उसे तीन तलक की धंकी देते हुए घर से निकाल दिया है जो कि पूरा मामला अब मेरा हक फांडेशन की अद्धक्स फरत नकवी के सामने पहुच गया है जिन्होंने इस मामले को गंबिता से लिया और उसकी आवाज बनका लड़ाई लड़ने की बात कही है मामला यही है कि मैंने भारती जन्टा पार्टी को वोड़ दिया है जो कि तीन तलाग सबसे बड़ी बात है उन्होंने तीन तलाग बंद करवा दिया है और तो को इससे बड़ी खुशी की बात और कोई होई नहीं सकती है और मेरे घरवाले बहुत गरीब हैं हम पांच बहने हैं मेरे पापा मजदूरी करते हैं महीने में दो बार राशन मिलता है सरकार की तरफ से इससे खुशी की बात और क्या हो सकती है मेरी शादी है love marriage हम दोनों की राज़ी थी हम दोनोंने love marriage करी है एक साल हो गया है दो जन्वरी को शादी हुई थी 2021 में तलाग मेरी धमकी दी है मुझे मेरे शोहर के मामू ने ये कहा था उन्होंने पूछा था कि जब योगी जी की सरकार बन गई थी तो उन्होंने कहा योगी की फिर से सरकार बन गई है तो मैं हसके बोली योगी जी को तो बोड मैंने भी दिया है वो इतना अच्छा अच्छा कर रहा है इतनी अच्छी सरकार है तो मैंने का तीन तलाग उन्होंने रोग दिये तो उन्होंने ये कहा है कि जा अपनी तीन तलाग बचा ले तो अब जो जो जोर लगा ले अपनी सरकार से कह दे उन्होंने ये कहा है मेरा नहीं है, बिलकुल हम लोग अराम से रहते हैं, मेरे साथ ससूर से मुझे मतलब नहीं है, हम अलग रहते हैं उनसे, मेरे साथ ससूर को मुझे से मतलब नहीं है, शोहर भी मेरे मामू की तरफ बोल रहे हैं, वो भी अब मेरी तरफ नहीं बोल रहे हैं, वो भी बात नहीं कर जब मैंने कहा यह मसला मैं कहूंगी तो मुझे धमकी भी दिये मेरे छोटे भाई भेन हैं उन्हें ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे क्योंकि वो लोग बड़े लोग है यह उस्मा ने मिझे आके बताया है कि उस्मा का आरोप है कि उनके पती जो है इनकी एक साल पहले शादी ह हुई थी और एक साल पहले शादी इनकी लव मैरिश थी उस शादी के बाद इनके बीच में सब कुछ ठीक चल रहा था यह लोग अलग किराए के मकान में रह रहे थे और इन्होंने भारतिये जनता पार्टी को बोट किया और बोट करने में जब 10 तारिक को रिजर्ट आया ह इस चीज़ का उस दिन इन्होंने अपने घर में शोहर के मामू जो के सपा के पिर्तियाशी का पूरा सपोर्ट कर रहे थे उनसे ये बात बोली कि मैंने भारतिये जनता पार्टी को बोट दिया है और इसी लिए भारतिये जनता पार्टी जो जीती है क्योंकि उन्होंने मु तो इसलिए मैंने भारतिय जन्ता पार्टी को वोट किया है इस से उसके मामू और उसके शोहर नाराज हो गए और नाराज होके उसके मामू और शोहर ने 11 मार्च को इसको धक्के देके घर से तनहा पहने कपड़ों में निकाल दिया है यह उद्मा ने हमें आके बताया है तो ह हम फिलाल इसमें अभी पहले उनके परिवार वालों से जो सुस्राल पक्ष है पती है उससे हम बात करने का प्रियास कर रहे हैं क्योंकि लगतार पती का कॉंटेक्ट नमबर जो है जो हमें मिला है वो स्विच ओफ आ रहा है पती से जैसे ही संपर्क होता है उसके परिवार वा प्षिकारवाई ही होगी उसके लिए हम आगे बढ़ेंगे मेरा हक फाउंडिशन उद्मा को इनसाफ दिलाएगा देखें बहुत कम हो गए थे 82 फीजदी कम हो गए थे ये मामले तीन तलाक कानून आने के बाद और इस पे अब कही ना कही महलाओं को हमने भी अव्यार किया और तीन तलाक का कानून जब आ गया तो इससे मुसलिम महलाओं ने काफी खुशी भी मनाई थी लेकिन ये परिवार वाले सुस्राल पक्ष ये इतना प्रेश्राइस करते हैं मुसलिम महलाओं को कि जब चुनावी दोर आता है उस टाइम महलाओं का रुजान जब भारतिय जनता पार्टी की प्रती होता है तो ये लोग ये नहीं चाहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी को उनके घर की महलाएं बोर्ट करें